ओम नमस्षिवाई दुरलब सामगरी को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब के बटन के उपर क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर नोटिफिकेशन आपको मिले अगर हमारे ग्रूप में आप शामिल होना चाहते हैं तो ग्रूप के लिंक को आप यहाँ पर डून सकते हैं और आप उस पर क्लिक करके हमारे ग्रूप में शामिल हो सकते हैं ओम नमस्षिवाई ओम नमस्षिवाई आज मैं आपको एक वशीकरण के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत खास वशीकरण है और लोग तरह तरह के वशीकरण के बारे में वीडियोस देखते रहते हैं, सोचते रहते हैं वो यही सोचते हैं कि हम ऐसा कौन सा उपाय करें या ऐसा कौन सा मंतर जाप करें कि वशी करन एक बार में हो जाए या फिर कुछ ऐसा जो कि मतलब सामने वाले को पता भी ना चले और वो हमारे वश में हो जाए या हमारे कंट्रोल में आ जाए तो हम ऐसा कौन सा वशी करन कर सकते हैं उसके उपर इसी को लेकर मैंने ये वीडियो बनाई है और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कौन सा वशी करन या फिर क्या ऐसा कर सकते हैं कि सामने वाले को भनक भी नहीं चलेगी और आप उसके उपर वशी करन करके उसे हासिल कर सकते हैं ये उन लोगों के लिए है जो मुझे धेर सारे वाटस अप और इमेल करते हैं कि गुरुची बताएए कैसे वशी करन करें जिससे सामने वाले को पता भी ना चले और वो एकदम से हमारे प्यार में पागल हो जाए या हमें जिन्दगी भर के लिए मिल जाए तो देखिए इसकले सबसे आसान और सबसे सरल जो तरीका है वो है उसे तोफ़ा यानि की गिफ्ट देना आप उसे गिफ्ट दे के भी वशी करन कर सकते हैं यानि की अपने कंट्रोल में उसे कर सकते हैं वशी भूत कर सकते हैं सिर्फ एक तोफ़े के माद्यम से आजकल तरह तरह के तोहार आते हैं आप सभी जानते ही हैं और बहुत सारे तोहारों में आपको गिफ्ट देना लाजमे होता है और तरह तरह के आप गिफ्ट भी देते हैं तो उन्हीं में से अगर आप चाहें तो कोई भी एक गिफ्ट देख आप एक तोफ़ा देखे भी आप अपने प्यार को हासिल कर सकते हैं और बहुत ही इजी है बहुत ही आसान है सिर्फ इसमें चाहिए थोड़ी सी मेहनत और थोड़ा सा सबर क्योंकि सबर तो करना पड़ेगा बिना सबर के कोई भी काम नहीं होता तो मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है लेकिन उससे पहले मैं आपको यही कहूंगा कि अगर चैनल को आपने अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सबस्क्राइब कर लीजे ताकि मैं आपके लिए वीडियो लास कूँ नहीं नहीं और आपको दे सकूँ और क्योंकि मैं अभी कम टाइम में वीडियो नहीं दे पा रहा हूँ आपको लेकिन आगे से आपको रेगुलर वीडियो मिलना शुरू हो जाएगी ध्यान रहे जो भी आप गिफ्ट देना चाहते हैं जो भी आप उपहार देना चाहते हैं अपने दोस्त को या अपने प्रेमी को जो भी आप तौफ़ा देना चाहते हैं वो खाने पिने की चीज़ों में सही हो ना कि कोई मुबाइल या फिर कोई इलेक्ट्रोनिक चीज़ हो करना है वो जो भी चीज़ है जैसे कि कोई चॉकलेट है तो आपको उस चॉकलेट को अपने सामने रखना है या फिर जो अगर वो बिस्कुट है या कुछ भी खाने की चीज़ है उसको आपको अपने सामने रखना है और बैठ जाना है नीचे बैठ जाना है जमीन पर और दोन मैं एक बार फिर से बताता हूँ, आपको वो चीज पकड़के बैठ जानी है अपने हाथ में, साथ में पानी का ग्लास रखना है, और मंतर बोलना है, ओम क्लीम काम देवाए, फिर उस व्यक्ति का नाम, फिर वश्यम कुरू कुरू स्वाह, ये मंतर आपको 21 बर जाप करना है, 21 बर चाप करने के बाद, आपको वो जो पानी है, वो थोड़ा सा पानी उस चॉकलेट के उपर गिरा देना है, याद रहे चॉकलेट रैपर में पैक हो, या फिर कोई भी चीज जिस पे पानी गिराएंगे, वो डारेक्ट पानी ना गिरे, वो किसी ना किसी चीज में पैक रहे, थोड़ा सा पानी उपर गिराने के बाद, वो पूरा का पूरा पानी पी जा रहा है, और उसके बाद वो तौफ़ा आप दे सकते हैं, 48 घंटे के अंदर अंदर वो तौफ़ा आपको देना है, यानि कि वो जो चीज है, वो खा लेनी चाहिए, मतलब यदि 48 घंटे के उल्टा भी हो सकता है, जब आप बिल्कुल पूरी तरह से ठीक हों, तो ही इस प्रियोग का इस्तमाल करें, और यदि किसी और से आप पूजा करवा रहे हैं अपने प्यार को पाने के लिए, या किसी और के द्वारा कोई तंतर मंतर प्रियोग किया जा रहा है, तो ये कारे बिल्कुल भी ना करें, जब ये काम करें, तो केवल यही काम होना चाहिए, इसके अलावा और कोई काम ना हो, और ये बहुत ही प्रचंड है, तोफा दे कर आप कर सकते हैं, किसी और अपने वशी भूत, और कोई इस पे शक भी नहीं करेगा, और आपको पता भी नहीं चले और आप दोनों की जो एक दूसरे के प्रती कमपैटिबिलिटी है, वो भी अच्छी हो जाएगी, और आप दोनों को एक दूसरे का साथ हमीशा हमीशा के लिए मिलेगा, धियान रखेगा, आज के समय में एक दूसरे को देखकर लोग खुश नहीं होते हैं, आपस में प्रोटेक्शन बना लीजिए, अब आप अपने प्यार के ओपर प्रोटेक्शन कैसे बना सकते हैं, कैसे उसको शुरक्शित कर सकते हैं हर तरीके से, कि कोई भी इसके ओपर कोई तंत्र मंत्रिया काला जादू प्रयोग करके उसे तुमसे अलग ना करे, क्योंकि यह देखा कुछ गलत हुआ है, तो वो उपर वाला उसे देखेगा, आप बीच में मत आईए और दो मिलने वालों को कभी जुदा मत करिए, और मैं इतना ही कहना चाहूंगा इसके साथ, और इस चीज़ का पता कैसे लगाया जाए कि आपके पीच में, यानि कि आपके और आपके प्या कि मेरी अगली वीडियो, लेकिन मैं सबसे पहले यही चाहता हूँ कि अगर आप किसी के साथ प्रेम प्रसंग में हैं, अगर आप चाहते हैं कि जो आपके प्रेमी हैं, उनका संबंद आप से कभी ना तूटे, यानि कि आपकी जो रिलेशन्शिप हो कभी खतम ना हो, तो उ दोनों फोटो जो है, वो पासपोर्ट साइज होनी चाहिए, और उन दोनों फोटो को एक दूसरे के ऊपर रख देना है, दोनों का जो फेस होता है, वो एक दूसरे की तरफ हो, और उसको रखने के बाद भोज पत्र को आप जो है, फोल्ड करिए, यानि कि मोड़ना लेना वहां से, और उसको ऐसे रख दीजेगा, ऐसे रखने से आप दोनों की जो बांडिंग हो और जादा स्ट्रोंग होगी, और तीसरे वेक्ति कभी भी पीच में नहीं आ सकता, जब तक कि कोई खास उसके उपर पूजा ना करवाई जाए, या तंतर मंतर का प्रयोग ना खराय जाए, और मैं चाहता हूँ कि जितना हो सके आप वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को शेर करिए, और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, आपको वीडियो कैसे लगी, हमेशा की तरह मैं आपको फिर एक सादवी से मिलाने जा रहा हूँ, जिनके काम बन गए हैं, और वो बहुत खुशे हैं हमारे दोरा मंत्रों को जाब करके उनके काम बने हैं, तो आप भी जाब करिए, आपके भी काम बनेंगे, दोराय वाले इसमें कोई भी बात नहीं है, सारे मंत्र टेस्टेड होते हैं, इसलिए वीडियो आने में थोड़ी देर लगती है, तो सुन ठीक है, पर मैंनो हुं था डी मोवी थोड़ी अंकल रसों के मानो शान दिया, कि हाँ वे चलो जो है तो ठीक है, मेरे विशपूरी होगे, मैंनो बहुत खुशी है थादा, बहुत बहुत थैंक यू, जैसे इनकी विशपूरी होई है, वैसे आपकी भी विशपूरी होगी, बशर्ते आपको थोड़ा सा ध्यान लगाना है और patience रखने, सबर रखना है सबर सबसे बड़ी चीज है सबसे बड़ी बात आती है कि लोगों में सबर नहीं होता यदि आपके अंदर सबर नहीं है तो काम नहीं बनेगा maximum काम सबर से ही होते हैं आपको patience रखना पड़ेगा यह जो चीज़े होते हैं यह वातावरन में फैल जाती है यानि कि जैसे हम हवन इत्यादी करते हैं और यह फिर धीरे धीरे जो आपका काम है उसको बनाने में लग जाती है तो इसलिए आपको पहले सबर करना होगा मंतर जाप करिए मंतर जाप करने के बाद उसका रिजल्ट आएगा आपको जरूर मिलेगा लेकिन आपको सबर करना है उपर वाले पे विश्वास रखना है यह आप उपर वाले पे विश्वास रखते हैं और सबर रखते हैं दोनों चीज़े हैं आपके पास तो आप भी इसी की तरह खुश होंगे वो दिन दूर नहीं है जब आप भी बोलेंगे कि आपके भी काम बन गए तो मैं आपसे उमीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छे लगी होगी और वीडियो को शेयर करना मत भूलेगा उन लोगों के साथ जो आपसे मदद चाहते हैं और दूसरों को शेयर करके ज़रूर वीडियो दिखाएए ताकि उनकी भी मदद होसके और आप जो भी अगली वीडियो चाहते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं एक धियान ने के वज़े से ही काम नहीं होते तो आप कहीं से भी काम कराएं या आप खुद भी करें सबसे पहले जरूरी है आप अपना विश्वास रखें और मैं उन लोगों को भी बोलना चाहूंगा जिनको मेरी आवास बहुत अच्छी लगती है उनके लिए एक खुश खबरी है कि मैं अब आपको रेगलर वीडियोस दूँगा लेकिन मैं आपसे चाहता हूं कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी और चैनल को जरूर सबस्क्राइब करिए ताकि मैं आपके लिए और भी साथा वीडियोस लास्क हूँ और हमेशा की तरह अब मुझे तीसरा ग्रूप बनाना पड़ रहा है हमारे दो ग्रूप और रेड़ी फुल हो चुके है और अब तीसरे ग्रूप की बारी है तो जो भी लोग तीसरे ग्रूप में और ये वीडियो कैसे लगी जरूर बताएगा कमेंट सक्षिन में ओम नमस्षिवाए